So hey everyone, welcome to the new video. In this video I am going to show you how to install Revit without paying any fees, without paying any subscription charges. So let's go to the computer and I will show you how to install Revit without paying any fee. उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दो अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल इंजीनियरिंग या फिर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से बिलोंग करते हो, या फिर उन स्टूडेंट के साथ जो revit को यूज़ करना चाहते हैं या फिर AutoCAD को यूज़ करना चाहते हैं। क्योंकि अगर revit इंस्टॉल करना आ गया तो आप AutoDesk के सारे एप्लीकेशन, सारे सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना, इंस्टॉल करना सीख जाओगे और easily without any subscription charges आप उसे यूज़ कर पाओगे। revit जो है बहुत कॉस्टली उसके सब्सक्रिप्शन आते हैं, सिर्फ revit नहीं, उसके साथ साथ AutoCAD, आप अगर माया देखो वो भी, मारियो डीबी देखो वो भी बहुत कॉस्टली चार्जेस करते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पे फ्री में कैसे आप सब्सक्रिप्शन परचेज कर सकते हो, कैसे उसको यूज़ कर सकते हो और उस पर सारे काम आप परफॉर्म कर सकते हो। तो चलते हैं हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे और बताता हूँ कि आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। सो, हम जो है अपने लैपटॉप के स्क्रीन पे आ चुके हैं। मैं बताऊंगा कि आप revit कैसे इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि revit का जो सब्सक्रिप्शन चार्जेस है वो काफ़ी हाई है। उसको परचेज़ करने के लिए आपको बहुत सारे पेमेंट करने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे जो है मैंने ऑलरेडी बता दिया कि मैं यहाँ पे फ्री में इंस्टॉल करना सिखाऊंगा। तो चलते हैं अपने आ, किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र या फिर आप क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लो, मोजिला फायरफॉक्स ओपन कर लो या फिर आप माइक्रोसॉफ्ट एज ओपन कर लो। तो चलते हैं हम अपने क्रोम ब्राउज़र के हेल्प से अपने कंप्यूटर में revit को इंस्टॉल करने का प्रोसेस जानते हैं। तो हम आ गए अपने स्क्रीन पे जो कि है क्रोम ब्राउज़र का फर्स्ट पेज। आपको कुछ इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको जस्ट टाइप करना है Revit, Revit download student version. Okay, student version आप डाउनलोड करोगे तो यहाँ पे जो फर्स्ट आपको AutoDesk का लिंक दिखेगा, दिख रहा होगा आपको, उस पर क्लिक करना है। आपको जस्ट कुछ इस टाइप से इंटरफेस ओपन होगा। अभी कुछ प्रोडक्ट जो है थोड़ा टाइम ले रहा है, तो उसमें क्या होगा कि थोड़ा टाइम लेगा और यहाँ पे आपको मल्टीपल सॉफ्टवेयर दिखेंगे, फ्यूजन, revit, revit का जो सेकंड वर्जन है जो एआई से जनरेटिव होता है, एआई की मदद से आप यूज़ कर पाओगे revit को, AutoCAD, AutoCAD for Mac, AutoCAD web, ये सारे सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन हैं जिसको आप यूज़ करके Maya, three D Max, advance steel, ये सब एप्लीकेशन है जिसको यूज़ करके आप मल्टीपल डिज़ाइनिंग कर सकते हो, मल्टीपल कोर्स को अगर सीख जाते हो तो अच्छा खासा अर्न भी कर सकते हो इससे। तो सबसे पहले हम revit को इंस्टॉल करना सीखेंगे, कैसे आप revit को इंस्टॉल करोगे। ओके, तो हम revit के पे क्लिक किए हैं revit इंस्टॉल करने के लिए। अभी जो हमसे पूछा जा रहा है कि किसके लिए आपको revit इंस्टॉल करना है, एजुके गेट एजुकेशनल एक्सेस। अगर आप एजुकेशनल एक्सेस लेते हो तो आपको फ्री में revit के सब्सक्रिप्शंस मिल जाएंगे वन ईयर के लिए। तो नेक्स्ट हम education role for student, student हम यहाँ पे जो हम डेट ऑफ बर्थ प्रेस करेंगे। डेट ऑफ बर्थ प्रेस करने के बाद जो है हम अपना डेट ऑफ बर्थ बताएंगे इसको, ठीक है। नेक्स्ट जो है हम क्या करेंगे, डेट ऑफ बर्थ जब टाइप हो जाएगा यहाँ पे जस्ट हमको नेक्स्ट कर देना। नेक्स्ट करने के बाद आपको एक पेज ओपन होगा और वहाँ पे बोला जाएगा कि आपको जस्ट साइन इन करना है। लेकिन अगर आपके पास अकाउंट नहीं है तो आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा। तो चलते हैं अकाउंट कैसे क्रिएट किया जाता है उस पर बात कर लेते हैं, क्योंकि ये जो फर्स्ट वीडियो होगा हमारा मेन जो होगा अकाउंट कैसे क्रिएट करते हैं उस पर बात करते हैं। बहुत सारे प्रोसेस हैं, आपको अपने कॉलेज के नाम डालना पड़ेगा, कॉलेज का आईडी डालना पड़ेगा, तब जाके आपको स्टूडेंट का एक्सेस मिलेगा, अदरवाइज आपको पेमेंट करना पड़ेगा, चार्जेस लगेंगे। तो सबसे पहले आपको just first name, last name, email ID, confirm email, password create करना है। ओके, तो एक मिनट में मैं जस्ट अभी आ, आ, नाम अपना इन करता हूँ और फिर हम आगे बढ़ते हैं। सो, हमने जो है फर्स्ट स्टेप जो अकाउंट का था वो क्रिएट कर लिया। अभी जो है आपको जस्ट आपके ईमेल पे जो है एक मैसेज आया होगा, उसको वेरीफाई कर लेना है। सो, मेरा जो है अकाउंट वो वेरीफाइड हो चुका है। तो अब हम कंटिन्यू करेंगे और जो नेक्स्ट पेज ओपन होगा उस पर जाएंगे। वहाँ पे कुछ डिटेल्स आपको फिल करने पड़ेंगे। स्टूडेंट आईडी हो गया, वो आपको आईडी कार्ड फिलअप करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए जैसे ही लॉगिन हुआ है उसके बाद जो है हमें अपना स्टूडेंट आईडी कार्ड अपलोड करना पड़ेगा। जैसे मुझे revit download करना है तो हम revit पे जाएंगे। यहाँ पे जो है आपको आपका नाम आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा, स्टूडेंट, आपको यहाँ पे कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं इंडिया का हूँ तो इंडिया सेलेक्ट कर लेना। नेक्स्ट जो है एड्रेस आपको पुट कर देना और फिर यहाँ पे स्कूल का वेबसाइट पुट कर देना। जैसे ही आप कंफर्म करोगे, नेक्स्ट करोगे, आपको आईडी कार्ड मांगा जाएगा। तो मैं बता देता हूँ कैसे आपको आगे बढ़ना है। आज ये कंफर्म नहीं होगा क्योंकि हमने बार बार ऐसा वो कर लिया, तो आप ऐसे कर सकते हो। यहाँ पे जस्ट आप कंफर्म करोगे, नेक्स्ट पे जाओगे तो आप क्या होगा कि आपसे आइडेंटिटी कार्ड या फिर आपके जो भी प्रूफ है से आप उस कॉलेज से बिलोंग करते हो उस पर आपको वेरीफाई करना है और अपलोड करना है। अपलोड करोगे तो जैसे ही आप अपलोड करोगे आपको एक ईमेल का नोटिफिकेशन आएगा कि आपका जो है अकाउंट वेरीफाई हो चुका है। नेक्स्ट जो है आप डाउनलोड कर सकते हो। तो चलते हैं, मैं अपने दूसरे अकाउंट से डाउनलोड करके आपको बताता हूँ।